Hello Friends, तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ व्रत के लिए कच्चे आलू के बहुत ही मज़ेदार और क्रिस्पी नाश्ते की recipe, जिसे आप व्रत या बिना व्रत के भी बना के खाना चाहेंगे। और इसी के साथ हम एक बहुत ही मज़ेदार चटनी की recipe भी शेयर करूँगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो इस recipe को बनाने के लिए गैस पर हम एक पैन रखे हैं और इसमें हम डाल लेंगे आधा कप साबूदाना और गैस के फ्लेम यहाँ पर हम मीडियम टू लो रखेंगे और अब इसको हम चलाते हुए डेढ़ से दो मिनट तक भून लेंगे, यानी कि इसको रोस्ट कर लेंगे ताकि इसमें जो नमी है ना वो निकल जाएगा। तो ये देखिए इसको हम डेढ़ से दो मिनट तक भून लिए हैं, इसका नमी निकल गया है। तो गैस के फ्लेम बंद करके इसे नीचे उतार कर ठंडा कर लिए थे और ठंडा होने के बाद यहाँ एक मिक्सर जार लिए हैं, इस मिक्सर जार में इस साबूदाने को डाल लिए हैं और अब इसका ढक्कन लगाकर इसको हम पीस लेंगे। तो यहाँ पर इसको बिल्कुल पाउडर फॉर्म में नहीं लाना है, हल्का दरदरा ही रखना है। तो ये देखिए इसको हम पीस लिए हैं और बहुत अच्छे से पीस गया है। आपको मैं दिखाती हूँ, ये देखिए जैसे बारीक वाली जो सूजी होती है ना उसी तरह से इसको पीस लिए हैं, हल्का दरदरा ही है। तो अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। तो ये देखिए इस साबूदाने को पाउडर को हम एक बाउल में निकाल लिए हैं और इसको अब हम साइड में रख देंगे और मिक्सर जार को फिर से हम वापस ले लेंगे। और अब हम यहाँ पर ले लिए हैं एक मुट्ठी जितना धनिया पत्ता, इसको हम मिक्सर जार में डाल लिए हैं, डंडल के साथ ही लिए हैं। और इसी के साथ यहाँ पर हम ले लिए हैं एक इंच अदरक, इसको छोटे छोटे टुकड़े में कट कर लिए हैं और साथ में ही चार हरी मिर्च ले लिए हैं। हरी मिर्च आप अपने तीखा के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक छोटा चम्मच इसमें हम जीरा डाल दिए हैं साबुत और इसी के साथ हम यहाँ पर ले लिए हैं दो चम्मच कोकोनट पाउडर यानी कि नारियल के बुरादे। आप इसके जगह पर कच्चा नारियल भी इसमें डाल सकते हैं। और इसी के साथ इसमें हम डाल लेंगे दो चम्मच दही। दही से इसमें बहुत ही अच्छा कलर आता है और टेस्ट भी आता है। और साथ में ही हम डाल लेंगे स्वाद के अकॉर्डिंग सिंधा नमक। और अब हम जार के ढक्कन बंद करके इसको पीस लेंगे। तो इसका बिल्कुल फाइन सा पेस्ट बनाना है। तो ये देखिए इसको हम पीस लिए हैं और अब आपको मैं दिखाती हूँ इसका ढक्कन हटाकर। ये देखिए बहुत ही अच्छे से चटनी पीस गया है। तो अब इसको हम साइड में रख देंगे और यहाँ पर हम ले लिए हैं चार मीडियम साइज के कच्चा आलू। आलू के छिलका निकाल कर इसको हम अच्छे से धुल लिए हैं और अब हम इस आलू को एक चाकू के मदद से कट कर लेंगे। तो यहाँ पर आलू के इस तरह से इसके बीच से हम कट कर लिए हैं, दो पार्ट में कर लिए हैं आलू को। और अब हम एक पार्ट को हाथों में लेंगे और इस तरह से इसको लंबे शेप में कट कर लेंगे। तो एक पार्ट में हम चार पीस किए हैं और इसी तरह से दूसरे पार्ट में भी हम चार पीस कर लेंगे, यानी कि एक आलू में हम आठ पीस बनाकर तैयार किए हैं। तो इसी तरह से हम बाकी सभी आलू को कट कर लेंगे लंबे शेप में मोटे मोटे। और ये देखिए सभी आलू को कट कर लिए हैं। तो अब इसको हम दो से तीन पानी से अच्छे से धुल लेंगे ताकि इसमें जो स्टार्च होगा वो निकल जाएगा। तो ये देखिए आलू को हम अच्छे से धुल लिए हैं और अब इसको लेकर हम चलते हैं गैस के तरफ। तो यहाँ गैस पर हम एक बर्तन में दो गिलास पानी गर्म होने के लिए रख दिए थे और इसमें हम डाल लिए हैं एक छोटा चम्मच सिंदा नमक। और अब यहाँ पर गैस के फ्लेम हम लो टू मीडियम रखेंगे और जैसे ही पानी में उबाल आने लगेगा तो जो आलू हम काट कर धुल कर रखे थे उसको हम इस पानी में डाल देंगे और डालने के बाद इसको हम इस तरह से एक बार चला लेंगे। गैस के फ्लेम यहाँ पर लो टू मीडियम रखेंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे डेढ़ से दो मिनट तक पकाना है, यानी कि आलू को 50 परसेंट कुक कर लेना है। तो यहाँ पर आलू को पकाते हुए दो मिनट हो गया था, आलू 50 परसेंट कुक हो गया है। तो इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। आलू कटा हुआ था तो ज़्यादा पकने में टाइम नहीं लगता है, तो इसको हम प्लेट में निकाल लिए हैं और ठंडा होने देंगे। जैसे ही आलू ठंडा हो जाएगा तो अब इस आलू को हम इस बड़े से बाउल में डाल लेंगे। आलू को यहाँ पर अच्छे से ठंडा करके लेना है। और अब यहाँ पर जो चटनी हम पीस के रखे थे ना, इस चटनी में से हम दो से तीन चम्मच चटनी इस आलू में डाल लेंगे। तो आप स्पाइसी जितना खाते हैं ना उसी के अकॉर्डिंग इसमें चटनी डालिएगा। इस तरह से चटनी डालने से आपको इसमें अलग से कोई मसाला डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। चटनी डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिला लेंगे ताकि चटनी आलू के ऊपर अच्छे से कोट हो जाना चाहिए। तो ये देखिए अच्छे से चटनी आलू के ऊपर कोट हो गया है। तो इसी के साथ यहाँ पर जो साबूदाने हम पीस के रखे थे ना, उस साबूदाने के पाउडर को हम ले लेंगे और इस आलू में हम इसे डाल लेंगे। तो पूरा एक बार में नहीं डालेंगे, आधा डाले हैं और आधा हम साइड में रखेंगे। और अब इसको हम इस तरह से टॉस कर लेंगे ताकि साबूदाने की जो कोटिंग है अच्छे से आलू के ऊपर हो जाएगा। तो यहाँ पर अच्छे से इसका कोटिंग नहीं हुआ है, इसमें और डलाएगा तो हम और इसमें डाल लिए हैं, बस दो चम्मच बचा है तो उसको हम साइड में रख दिए हैं और इसको हम फिर से टॉस कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर अच्छे से साबूदाने की कोटिंग इस आलू के ऊपर हो गया है। आपको मैं उठाकर पास से दिखाती हुई, देखिए बहुत अच्छे से कोटिंग हुआ है। आप इस तरह से बनाकर डब्बे में भरकर इसको फ्रिज में दो दिन तक रख सकते हैं और जब भी आपको खाने का मन हो तो इसे आप फ्राई करके, यानी कि डीप फ्राई या शैलो फ्राई करके खा सकते हैं। तो इसको लेकर हम गैस के तरफ आ गए हैं और गैस पर एक पैन में हम दो चम्मच तेल गर्म होने के लिए रखे हैं और इसमें हम इस तरह से एक एक करके आलू के नाश्ते को डाल लेंगे। जितना एक बार में तेल में यानी कि पैन में आ सकता है उतना डाल लेना है। यहाँ पर इसे हम शैलो फ्राई कर रहे हैं, आप चाहे तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। गैस के फ्लेम यहाँ पर हम मीडियम रखेंगे और डालते ही इसे नहीं पलटेंगे। डालने के थोड़ी देर बाद एक एक करके पलट लेंगे और इसी तरह से अलटते पलटते हुए सभी साइड गोल्डन कलर आने तक यानी क्रिस्पी होने तक पका लेंगे। तो ये देखिए इसमें बहुत ही प्यारा सा गोल्डन कलर आ गया है, क्रिस्पी हो गया है। तो इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह से बाकी भी बना लेंगे। तो ये लीजिए हमारा बहुत ही tasty सा नाश्ता बनकर तैयार है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।